नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में मैं हूँ आनंद कुमार और आज से हमारा जो नया सो है नया प्रोग्राम है The Current Affairs वो शुरू हो रहा है इसके बारे में बेसिक जनकारी मैंने कल आप लोगों को दे दिया था फिर से एक बार बता देता हूँ इंडिया में अगर आप किसी भी Competitive exams की तैयारी कर रहे हो या करना चाहते हो तो Current Affairs की तैयारी आप यहां से कर सकते हो या सो प्रतेक सोमवार से सुकरवार तक रात को 9 बजे आप लोगों को मिलेगा ज्यादा ताम जाम नहीं होगा सिर्फ 10 से 15 मिनिट का सो होगा इस 10 से 15 मिनिट में आप दिन भर के सारे महत्पून Current Affairs को Cover कर सकते हो तो बिना समय जाया किये हुए इस सो की सुरुवात आज हम करते हैं और आज का जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है वो बहुत ही Important टॉपिक है हाली में कुबैत के National Assembly की तरफ से एक बिल पास किया गया है हला कि इसे आप एक ड्राफ्ट बिल कह सकते हो इस ड्राफ्ट बिल की मदद से अगर कुबैत चाहे और या बिल अगर Final हो जाता है तो कुबैत में रहने वाले साथ से आठ लाख लोगों को कुबैत से बाहर किया जा सकता है Actually में देखिए पूरा मामला क्या है कि अगर आप अभी present time पर total कुबैत का population देखोगे तो उसके हिसाब से 27% कुबैत के population में अभी present time पर वहाँ Indian रह रहे हैं और कुबैत चाहता है कि वहाँ के लोगों को priority मिले कुबैत के लोगों वहाँ पर जादा हों वहाँ के लोगों को जादा रोजगार मिले यानि कि अपने population को कुबैत पढ़ाना चाहता है इसलिए इस bill को लेकर आया है और अगर यह bill पास हो जाता है हाला कि यह बिल अभी National Assembly की तरफ से तो पास कर दिया गया है इस draft बिल को लेकिन अभी recommendation committee के पास में भेजा गया है अभी बहुत सारे review होंगे उसके बाद अगर यह बिल final हो जाता है तो इस बिल के according सिर्फ 10% Indian population ही कुबैट में रह सकते है अभी present time पर कितने percent है 27% है जो total कुबैट के population है बिल अगर final हो जाता है तो सिर्फ 10% Indian ही कुबैट में रह सकते हैं यहाँ पर अगर आप total कुबैट का population देखोगे तो वो लगभग 4.4 million या 4.3 million के आसपास है इसमें से लगभग 1.45 million जो है वहाँ पर Indian है यानि की 27% के आसपास या बिल सिर्फ Indian के लिए नहीं है या बिल अगर आप यहाँ पर देखोगे तो Egypt के लिए भी है क्योंकि अगर इंडिया के बाद अगर आपको बैट में सबसे जादा population देखते हो तो Egypt का है वहाँ पर 10% जो population है वो Egypt का भी है तो अगर या बिल पास हो जाता है तो उन लोगों पर भी इसका फर्क पड़ने वाला है और अगर या बिल पास हो जाता है और 7-8 लाक भारतियों को कोबैट छोड़ना पड़ता है तो इसका असर बहुत बड़ा पड़ने वाला है एक तो भारत में पहले से unemployment rate बढ़ा हुआ है उपर से अगर 7-8 लाक लोग कोबैट छोड़ते हैं तो भारत पर एक अलग से pressure पड़ेगा unemployment का अलग से pressure होगा इसके अलाबा एक आगड़ा यहां पर आप देखोगे 2018 का आगड़ा है सिर्फ 2018 में यहां पर कितना remittance भेजा गया था 4.8 डॉलर का remittance यानि की कोबैट से जो कोबैट में जो इंडियन रहते हैं और जो कोबैटी दिनार है जो इंडिया में भेजा जाता है वो 4.8 डॉलर के आसपस इन लोगों ने भेजा था तो ये भी एक बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है कि जो हमको foreign currency मिलता है जो foreign में एनराइज रहते हैं हमारे इंडियन उनके तरफ से जो currency भेजा जाता है उसका भी बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है तो अगर ये final bill कोबैट में पास हो जाता है तो हमको यहां पर एक बहु लेंग्वेज आपको याद रगना है Arabic इसके लावा reason इसका 74.36% इसलाम है जो कि इसका official भी है इसके लावा 18.17% यहां पर Christian है इसके लावा 7.47% other reasons के लोग आ जाते हैं इसके लावा area अगर आप इसका total देखोगे तो 17,818 km2 जो कि पूरे world का 152 आप कह सकते हो इसके लावा इसका आप population देखोगे estimated है 2019 के according यह है आपका 4.4 million के आसपास जो कि पूरे world का 127 है तो कुबैद के बारे में इतनी basic जनकारी आप रोग याद रखिएगा परिक्षा में प्रशन पूछा जा सकता है map के माद्यम से भी मैं कुबैद का आपको location दिखा देता हूँ यह पूरे world का map है यह है हमारा इंडिया इसको आप खाड़ी का देश कह सकते हो यहाँ पर सुधी अरब आपको दिख रहा है यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है इराक यहाँ आपको दिख रहा है इरान और य यही पर आपको मिल जाएगा way of कुबैद यानि की कुबैद की खाड़ी और यह पूरा जो है आपका Persian Gulf है यहाँ पर बहुत सारे तेल भी पाये जाते हैं जितने भी खाड़ी वाले देश हैं सारे यही पर पाये जाते हैं यहाँ पर है आपका Persian Gulf अगर कुबैद का location आप दि अगर प्रिलिम्स में कुश्चन यहां सब पुछा जाता है तो आपसे बनना चाहिए एक कुश्चन मैं आप लोगों को दे रहा हूं यहां पर इसका जवाब आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा कुश्चन आप लोगों के लिए है कुवैत की कैरेंसी क्या है हलाकि वीडियो के बीच में आपको एक बार बता चुका हूं फिर भी आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा आपके पास दरहम, रियाल, दिनार या फिर कुवैती दिनार आप लो जरूर बताईएगा चुलिए आज का हम लोग सेकंड टॉपिक देखते हैं चीन और भूटान विवाद वैसे अगर आप देखोगे चीन अभी प्रेजन टाइम पर पूरी दुनिया कुरोना वैरस संक्रमन से लड़ रही है और चीन कहीं न कहीं इससे बाहर निकल चुका है चीन के पास में अभी प्रेजन टाइम पर बहुत बड़ा एडवांटेज है ग्लोवल पावर बनने का चीन चाहता है कि अमेरिका को पीछे चोड़ के या फिर जो भी बड़े कंट्रीज है उसको पीछे चोड़ के वो ग्लोवल पावर बने तो अमेरिका के साथ में उसके टेंसन्स चली रहे हैं इसके लावा भारत के साथ में उसके टेंसन्स चली रहे हैं और जो भी चीन के पड़ोसी कंट्री हो गए उसके करज तले दबे हुए हैं पाकिस्तान की अगर आप बात कर लो तो बिना चीन का टैबलेट लिए पाकिस्तान को नीन आता नहीं है और यह स प्रेसर बनाने की कुछिस कर रहा है इसलिए बॉर्डर डिस्प्यूट कहीं न कहीं वो भूटान के साथ में भी खड़ा करना चाहता है ताकि भूटान पर भी प्रेसर बनाया जाए हिस्ट्री देखोगे तो चीन पूरी दुनिया को डगमगा चुका है अब तक लेकिन अजल से प्रेजेंट टाइम पर चाइना और भूटान में डिस्प्यूट है उस बात को हम लोग यहां पर थोड़ा से देख लेते हैं एक यहां पर सैंचुरी है यानि कि अभ्यारन है उसका नाम है सक्तिंग वन्नेजीब अभ्यारन यह अभ्यारन आपका पढ़ता है तो इसके वेस्टन पार्ट में पढ़ जाता है तो इसी वन्नेजीब अभ्यारन पर चीन का कहना है कि यह वन्नेजीब अभ्यारन जो है उसके हिस्से में आता है और इसी को लेकर पुरा विवाद है और हाली में कुछ दिन पहले ही चीन की तरफ से प्रतिक्रिया भी आया थ प्रवी सेक्टर जोड़ कर दे दिया है इस पर कुछ बाते अगर और हम करें तो देखें भूतान और चीन के बीच में 1984 से लेकर 2016 तक अब टक 24 बाते हो चुकी है बहुत बार बाते हो चुकी है लेकिन कुछ एरिया पर बाते नहीं हुई है उसमें से आपका सामिल है पुर्वी भूटान इसे आप कह सकते हो 83 गैंग दोसकांक जीला जहां पर आता है आपका सक्तिंग अभ्यारन और इसी अभ्यारन को लेकर किसका चेन का कहना है कि यह अभ्यारन हमारा है और 2016 से जितनी बार भी 24 20 बार मिटिंग हुई इस मिटिंग में एक बार भी इन जगों का जिकर नहीं किया गया इसलिए यह जगा को चेन टिस्टिप्यूट मानता है विवादित मानता है और अपना दावा करता है और अगर खासकर यह देखोगे अगर भारत के परस्पेक्टिब से देखोगे तो यह जो एरिया है अरुनाचल प्रदेश की सीमा से मिलता है अरुनाचल प्रदेश के वेस्टन पार्ट में आता है और अगर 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 इस पूरे विवाद पर चाइनिस फॉरन मिनिस्ट्री है उसका यहां पर अगर इस टेटमेंट आप देखोगे तो उसका कहना है कि पूरवी और कुछ पश्चमी एरिया पर यह विवाद फिर से उठ खड़ा हुआ है और यह विवाद तब गहराया जब यहां पर आप देख सकते हो कि संयुक्त राष्ट का जो ग्लूवल इन्वार्मेंट फैसिलिटी यानि की जी एफ है जो कि नेशनल पार्क्स हो गए य उसको डेवलप करने के लिए उस फंडिंग पर भी रूख लगानी की बात कही गई चीन की तरफ से उनाइटेड नेशन में ताकि भूटान को दवाया जा सके लेकिन हलाकि ओ फंडिंग रूखा नहीं था क्योंकि चीन का यहां पर कहना था कि यह एरिया पूरा विवादित है अब यहां पर थोड़ा सा बात मैं आपको भूटान के बारे में भी बताऊंगा याद रखना आपको बहुत जरूरी है क्योंकि यहां से प्रिलिप्स में कोश्चन पूछा जा सकता है भूटान का कैपिटल क्या है थिम्पू एरिया क्या है टूटल 38394 स्क्वार किलोमे मैप देखोगे तो यह इंडिया का इस्टन पार्ट मान लो यह आपका यहां पर सिक्किम आ जाता है यह आपका भूटान है भूटान के नौर्थ साइड में चले ज़ओ तिबबत आ जाता है चेन आ जाता है साउथ साइड पूरा असम से घीरा हुआ है आप इसके इस्टन पाप में चले जाते हो, तो यह अरुनाचल प्रदेश, आर यह है आपका सागतिंग wildlife century, जिसे पर विवाद है, यह अरुनाचल प्रदेश के आपका western पाट में आ जाता है, भूटान के आपका eastern पाट में आ जाता है, यहाँ आपका स्झ्किम है, तो इस तरह से आपको मुटान का लोकेशन भी याद रखना है question prelims में पूछा जा सकता है इसके बाद जो next का topic है इसरो को यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा सफलता मिला है इसरो ने 2013 में एक मंगल यान भेजा था जो की मंगल पर पहुँचा था 2014 में अब इसरो ने एक बहुत बड़ी image भेजी है मंगल ग्रह के खुद के चंद्रमे का और उस मंगल ग्रह के चंद्रमे का नाम आपको याद रखना है वो important हो सकता है परिक्षा में पोच्छा जा सकता है उस मंगल ग्रह के चंद्रमे का नाम है Phobos जैसे प्रित्वी का जो चंद्रमा है वैसे ही मंगल ग्रह का चंद्रमा है उसका नाम है Phobos उसका सबसे बड़ा जो image है हाली में मंगल ग्रह ने भेजा है उस image को भी मैं दिखाऊंगा उस image के पार्ट के कुछ नाम रखे गए हैं उसको भी मैं यहां पर दिखाने वाला हूँ और इस मंगल यान पर जो camera लगा हुआ था और जिस camera से जिस image को भेजा गया है उसका नाम आपको याद रखना है प्रिलिम्ट में पुछा जा सकता है उसका नाम है Mars Color Camera इसका नाम आप लोग याद रखिएगा और जो image लिया गया है यहाँ मंगल ग्रह से लगभग बहत्तर सो किलोमेटर की दूरी पर यह चंदरमा था वहां से लिया गया है और phobos से लगभग 4200 किलोमेटर दूर पर था मंगल ग्रह वहां से यह image लिया गया है तो इतनी चीज़ें आप लोग प्रेलिम्स के लिए नोट करके रखिएगा यहां से question पूछा जा सकता है यह image जो है वो Phobos की है जो की मंगल ग्रह का चंद्रमा है और यहां पर एक बहुत बड़ा गड़ा धूंडा गया है और उस गड़े का नाम दिया गया है इसका नाम दिया गया है तो इसका नाम याद रखिएगा प्रेलिम्स में पूछे जा सकते है और बहुत सारे छोटे छोटे गड़े खुजे गया है जिसका नाम दिया गया है स्लोवास्की दिया गया है रोस दिया गया है इसके लावा ग्रील ड्रीक भी इसका नाम दिया गया है ये तीनों आप गड़े आप यहां पर देख सकते हो तो इसरो का जो मंगल यान जो की 2013 में भेजा गया था मंगल पर 2014 में पहुँचा था उसने फोबोस का एक बहुत बड़ा image observe किया और उसने भेजा है और उसको observation के आधार पर इसका अलग अलग गड़ों के का नाम करन किया गया है इन सब सारी बातों को आपको ध्यान रखना है प्रिलिम्स के लिए बहुत important हो सकता है आपसे परिक्छा में प्रशन पूछा जा सकता है इसके अलाब़ा tops योजना next topic हमारा tops का मतलब है target olympic podium scheme यह scheme पहले से चल रहा है लेकिन यह scheme बड़े लोगों के लिए चल रहा है इस scheme को उन बच्चों के लिए सुरू किया जाएगा जिनकी उम्र 10 से 12 साल है और इन बच्चों को तयार किया जाएगा olympic 2028 के लिए और target भी रखा है कि पदक की सूची में इंडिया को कम से कम top 10 में लाना है इसलिए top scheme को बहुत जल्द अभी सुरू नहीं किया गया है बच्चों के लिए भी इंडिया में सुरू किया जाएगा ताकि इंडिया का जो प्रतीभा है जो बच्चों में प्रतीभा है उनको अफसर दिया जा सके उन्हें रहने खाने का भी खर्चा दिया जा सके पूरा जो खर्चा है उनका मंतराले की जरब से उठाया जा सके तो top schemes के बारे में याद रखिएगा खेल मंतराले का इस scheme से prelims में पूछा जा सकता है पहले से बड़ों के लिए चलाया जा रहे है लेकिन अब बच्चों के लिए भी इस scheme को चलाया जाने की बात की जा रही है और इ चाइनीज एप का जिस प्रकार से विरूद हो रहा था जिस प्रकार से पचास से ज्यादा चाइनीज एप को यहां पर government की तरफ से बैंड किया गया उसके बाद इंडियन एप को काफी ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है और इसी के मद्दे नजर भारत के उपराश्ट पत इस application में आपको बहुत सारे features मिल जाएंगे एक ही application में आपको बहुत सारे features मिल जाएंगे calling के features मिल जाएंगे आपको messaging के features मिल जाएंगे इसके अलावा इसी application में आपको e-marketing के भी features मिल जाएंगे तो भारत का अपना पहला develop social media application का नाम क्या है तो उस application का नाम है elements इसमें आ लावा e-marketing सारी सुभित हैं जो है एक ही application में मिल जाएगा बस आपको इतना ध्यान रखना है प्रिलेम्स में आपसे अगर पूछा जाता है भारत का पहला social media application तो बस इतना ही पूछा जाएगा इस बात को यहां पर आपको ध्यान में रखना होगा इसके बाद जो last का हमारा topic है वो है दलाई लामा से संबंदित दलाई लामा का आज यानि की 6th of July को 85th anniversary मनाया गया है हाला कि इनका जो anniversary है इनका जो जन्म दिवस है वर्चुल रूप से मनाया गया और वर्चुल रूप से मनाया जाने के पीछे का उद्देश है आप लोगं को पता है कि कोरोन सक्रमन क कि वज़ा से लोग एक जगा बहुत सारे लोग एकठा नहीं हो सकते और इनके जन्म दिवस के अफसर पर एक album launch किया गया है इस album के माध्यम से लोग जाब करके इनके मंत्रों का उचारन करके इनके जन्म दिवस को मनाये और इस album को जिन्होंने launch किया उनका नाम याद रखे लेगा प्रिलियम्स के लिए important हो सकता है नी और की इनकी छात्रा है जुनिल क्यूनिन और इनके husband है अब्राहम क्यूनिन इन दूनों ने ही और इनकी कोशिसों के बाद ही इस album को launch किया गया है और इस album में इनके जितने भी मंत्र हैं इनके जितने भी ग्यान है उन सारी चीज पर आप लोग दलाई लामा के बारे में भी समझ लीजे कि दलाई लामा का जन्म कब हुआ था तो इनका जन्म हुआ था उत्तर पूर्वी तिबबत में उमान परिवार में 6 जुलाई 1935 को दलाई लामा का जन्म हुआ था और सिर्फ जब ये दो साल के ही थे तो इनकी जो प थूप्टेन ग्यादसो के रूप में इनकी पहचान की गई थी यह वला जो पॉइंट है कोईशन के रूप में पूछा गया है यह तेरेवे दलाई लामा के रूप में थूप्टेन ग्यादसो के रूप में इनकी पहचान की गई थी और इसी के रूप में इनको जाना जाता ह और इसी का अफ़तार इनको माना जाता है तो तलाई लामा के बारे में आप लोगों को इतना याद रखना है तो दी करेंट अफेर सो में आज 6 महत्पून टॉपिक्स हमने एनालेसिस किया दो टॉपिक हमारे बहुत इंपॉर्डेंट थे एक तो चीन और भुटान का आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा और जो क्वेशन मैंने आपसे पूछा है उसका एंसर आप लोग जरूर दीजेगा तो फिलहाल इस दी करेंट अफेर सो में इतना ही लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही थैंक यू थैंक यू बर्मच